हैं grammar स्किल्स पे। So are you ready guys to learn some new and special grammar tricks? Yes और नो? क्या सभी तैयार हैं आज की grammar स्किल्स के लिए? शुरू करें। शुरू करते हैं फर्स्ट grammar स्किल के साथ। और फर्स्ट grammar स्किल हमसे क्या कहना चाहती है, ध्यान से समझिए। A past tense in the main clause should be followed by a past tense in subordinate clause. बचपन से ये चीज हमें बताई गई है और आज की डेट में मैं आपको रियल बताऊं तो इस grammar ट्रिक से आप पेपर उठा के देख लीजिए, इस grammar ट्रिक से अगर एरर डिटेक्शन के फाइव क्वेश्चन आए हैं तो वन टू टू क्वेश्चन ये श्योर रहता है कहीं ना कहीं कि इसी पॉइंट से आपको मिल जाता है। आप जितने भी एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन मिक्स के सॉल्व करेंगे उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट इसी तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे, ये श्योर है। ज्यादातर क्या होता है कि अगर एक क्लॉज पास्ट में है, प्रैक्टिकल सी बात है, अगर एक क्लॉज पास्ट में है, जैसे दो सेंटेंस एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, रिलेट कर रहे हैं एक दूसरे से, अब अगर फर्स्ट क्लॉज या जो मेन क्लॉज है, मेन क्लॉज है जो, ये किस में जा रहा है, पास्ट में जा रहा है, तो इसका रेलेवेंट जो क्लॉज होगा, could it ever be in present और फ्यूचर? क्या ये कभी भी प्रेजेंट या फ्यूचर हो सकता है? भाई पहले जब मैंने पास्ट की बात कर दी तो क्या पास्ट रिलेट करेगा प्रेजेंट या फ्यूचर से? सोच के देखो जरा। जब मैंने पहले पास्ट की बात कर दी, सो अब इसका रिलेवेंट क्लॉज भी किसमें जाएगा, पास्ट में ही जाएगा, वो प्रेजेंट या फ्यूचर में नहीं जाएगा। प्रेजेंट या फ्यूचर में नहीं जाएगा ना, तो पास्ट से स्टार्ट करेंगे क्लॉज को, तो आगे का क्लॉज भी किसमें जाना है, कभी प्रेजेंट में नहीं जाना है, कभी फ्यूचर में नहीं जाना है, हमेशा किसमें जाना है, पास्ट में जाना है। सिंपल सी बात है। तो मैंने पास्ट से स्टार्ट किया और आगे अगर इज एम आर लगा दिया तो गलत है, वॉज वर आएगा। अगर मैंने विल शैल लगा दिया तो भी गलत है, वुड या शुड आएगा। सिंपल सी बात समझ में आ गई, हलवा सा पॉइंट था, खा लिया सबने, गर्मा गर्म था ना। चलो क्वेश्चंस को करते हैं इससे रिलेटेड। क्वेश्चंस आपके सामने हैं, जो भी बीमारी दिख रही है फटाफट पिक कर दीजिए अपना आंसर। Your time starts now. बिल्कुल हलवा सा पॉइंट है, फटाफट देखिए और पिक कर दीजिए आंसर। सबका सिक्सर लगना चाहिए, सबका सिक्सर लगना चाहिए। Very good, very good, very good everyone.
बिल्कुल Shiv ji, very good morning, क्या बात है। अच्छा, अब इन, इन सेंटेंसेस को हमें देख के ही समझ आ गया कि ये तो हलवा है, खा लिया सबने आराम से। He succeeded because he works hard. जब हमने पहले सक्सीडेड का यूज कर दिया तो अब आगे हम वर्क्स हार्ड लगाएंगे या वर्कड हार्ड लगाएंगे? प्रैक्टिकल सी बात है, वर्क्स तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज होता है भाई, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस ई आई एस कब जोड़ते हैं, हम सभी को पता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ऐसा करते हैं। तो यहाँ पे वर्क्स की जगह पे हमें क्या यूज करना पड़ेगा, वर्क्ड का यूज करना पड़ेगा, तब स्टेटमेंट करेक्ट होगा। He succeeded because he worked hard. अगला, he said that he is going to join the class, he said that he is going to join the class. तो अब इज नहीं बल्कि क्या होगा, इज नहीं बल्कि क्या होगा, वॉज होगा। क्यों वॉज होगा? क्योंकि स्ट्रक्चर पास्ट से शुरू हुआ, he said ऐसा कुछ लिखा है भाई, से का ही पास्ट फॉर्म तो सैड होता है ना, प्रैक्टिकल सी बात है, सैड को वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मत समझ लेना, ठीक है। सो अब अगर हम देखें सैड का यूज अगर हमने कर दिया, टोल्ड का यूज अगर हमने कर दिया, तो समझ लो आगे का क्लॉज किसमें जाएगा, पास्ट में जाएगा। समझ गया ना भावनाएं क्या कह रहा हूं? तो he said that he was going to join the class, he said that he was going to join the class. सबका लग चुका है सिक्सर, सभी के आंसर्स हैं मेरे सामने। Very good everyone. Next question, अब अगली Grammar Tricks हमसे क्या कहना चाहती है, ध्यान से समझिए। Future indefinite tense is not used in the clause of time, place, condition. Here the present indefinite tense is used. जितने भी कंडीशनल सेंटेंसेस हैं आपने देखे हैं सारे, पढ़े हैं सारे, यस और नो? अच्छा, एक छोटी सी कंडीशन देता हूं, अगर आप आओगे तो मैं आपको पढ़ाऊंगा, अगर आप आओगे तो मैं आपको पढ़ाऊंगा। मैं बिल्कुल हिंदी में, शुद्ध हिंदी में सीधी सीधी बात कर रहा हूं। इसे बोलते हैं कंडीशन। कंडीशन को बड़ा बना के मत बैठना माइंड के लेवल पे कि कंडीशनल सेंटेंसेस ये क्या होते हैं, बहुत बड़ा हवा है, कुछ नहीं होता। कंडीशनल सेंटेंसेस का मतलब है जहां पे एक कंडीशन गिवन रहती है, उस बेस पे दूसरी चीज फुलफिल होती है, that is called conditional sentence. अब one thing you should keep in your mind, we never use double future tenses. एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में हमें कभी भी डबल फ्यूचर का यूज नहीं करना। एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में हमें कभी भी डबल फ्यूचर का यूज नहीं करना। मतलब अगर दो सेंटेंसेस किसी भी वर्ड से जुड़े हैं, कुछ भी है, वो अनलेस है, अनटिल है, इफ है, कुछ भी है, ठीक है। अगर यहां भी विल या शैल आया है, विल या शैल आया है, और यहां भी विल या शैल आया है, विल या शैल आया है। अब आपको देखते ही देखते पकड़ लेना है कि डबल फ्यूचर नहीं होगा, मतलब इस पार्ट में, फर्स्ट वाले पार्ट में प्रॉब्लम होगी या फिर सेकंड वाले पार्ट में प्रॉब्लम होगी, ये विल या शैल दोनों पार्ट्स में नहीं आएंगे। अब सर ये तो कंफ्यूजन हो जाएगा, दो पार्ट में एरर लग रहा होगा तो, तो हमें जय माता दी करना पड़ेगा एग्जाम में। बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा। जय माता दी मतलब जय माता दी, तुक्का मार दिया, तुक्का नहीं मारना पड़ेगा, चिंता मत करो। हम श्योर होंगे अपने पॉइंट पे कि किस पार्ट में हमें विल या शैल हटाना है और किस पार्ट में हमें विल या शैल लगाना है। ठीक है, श्योर कैसे होंगे बताओ, रीजन बताओ क्या होगा, कैसे श्योर हो सकते हैं हम। जितने भी कंडीशनल वर्ड्स हैं, चाहे वो अनलेस हो, चाहे वो अनटिल हो, चाहे वो लेस्ट हो, चाहे वो इफ हो, कुछ भी, तो अगर मैं अनलेस, मान लीजिए मैंने अनलेस से जोड़ा है सेंटेंस को या अनटिल से जोड़ा है, कोई भी, कोई भी, तो अब याद रखना कि आगे के क्लॉज में, आगे के क्लॉज में मुझे क्या करना है, इसको विल और शैल को हटाना है और ये वाला क्लॉज बनेगा प्रेजेंट में। ये वाला क्लॉज किस में जाएगा, प्रेजेंट में जाएगा। देखो ध्यान देना इस चीज पे जो मैं कह रहा हूं, क्योंकि ये फंसाती है चीज हम लोगों को। जितने भी कंडीशनल वर्ड हैं उनके राइट साइड में जस्ट जो भी क्लॉज जुड़ा होगा वो हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, मतलब रिमेनिंग क्लॉज फ्यूचर में जाएगा। जैसे आपने ऐसे सेंटेंसेस देखे होंगे, if you work hard you will get success, if you work hard you will get success. तो इफ वाला जो क्लॉज है, इफ के राइट साइड में जो भी सेंटेंस जुड़ा है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, इफ यू वर्क हार्ड, और आगे कॉमा लगा के हमने जो सेंटेंस जोड़ा वो फ्यूचर में है, यू विल गेट सक्सेस। समझ गए ना? तो ये जितने भी कंडीशनल वर्ड्स हैं इनके राइट साइड में जो भी क्लॉज जुड़ा होगा वो जनरली आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है और रिमेनिंग क्लॉज हमारा किस में जाता है, फ्यूचर में जाता है। ये चीज समझ आई सबको, यस और नो? तो अब यहां से अगर हम देखें, I shall wait for you till you will finish your work, I shall wait for you till you will finish your work. अच्छा, अब यहां से अगर हम देखें, I shall wait for you पहला क्लॉज है, till you will finish your work दूसरा क्लॉज है। बीमारी क्या है जल्दी से बताओ, दोनों स्टेटमेंट्स को देखो और बीमारी बताओ फटाफट। योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। बिल्कुल हलवा सा पॉइंट है, सबको बीमारी बता देनी है। वेरी गुड, बिल्कुल शिवम, वेरी गुड मॉर्निंग। फटाफट देखो और पिक करो आंसर। बिल्कुल हलवा सा पॉइंट, टिक के चीजों को देखना है और अप्रोच करना है। वेरी गुड। अच्छा, अब यहां से अगर हम देखें, I shall wait for you Till you will finish your work. अच्छा, एक प्रैक्टिकल सी बात यह है कि टिल के बाद वाला क्लॉज प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा, ये हम श्योर हैं पहले से ही। वैसे ही अनलेस के जस्ट बाद वाला क्लॉज प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा, ये हम श्योर हैं अपने पॉइंट पे अब, क्योंकि अभी अभी हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो अब पहली चीज तो हमें यहां पे विल हटाना पड़ेगा और स्टेटमेंट क्या जाएगा, I shall wait for you till you finish your work, I shall wait for you till you finish your work, कुछ ऐसा। दूसरा स्टेटमेंट अगर हम देखें, अनलेस और अनटिल के बाद में हम कभी नॉट का यूज करते हैं क्या भाई? अनलेस और अनटिल के बाद में कभी नॉट का यूज करते हैं? नहीं करते भाई, क्योंकि ऑलरेडी नेगेटिव सेंस रखता है तो नहीं करते नॉट का यूज, नॉट हट गया। दूसरी चीज, हमें विल भी हटाना है। अब विल हटाना है तो स्टेटमेंट को प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाना पड़ेगा, और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट कैसे बनेगा? वर्क का यूज करेंगे या वर्क्स का यूज करेंगे? वर्क्स का यूज करेंगे। क्यों करेंगे वर्क्स का यूज? क्योंकि ही लगा हुआ है, ही क्या है? सिंगुलर है, तो वर्ब भी सिंगुलर बनेगा, और वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए उसमें एस या ई एस जोड़ते हैं। कोई भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म अपने आप में प्लूरल होता है, चाहे वो गो हो, चाहे वो वर्क हो, चाहे वो वॉक हो, कोई भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म अपने आप में प्लूरल होता है। जब उसमें एस या ई एस जोड़ते हैं तो वो क्या बनता है? सिंगुलर बनता है। ये बात क्लियर है ना सबको? यस और नो? तो हमारा स्टेटमेंट क्या जाएगा? अनलेस ही वर्क्स हार्ड, कुछ ऐसा, unless he works hard he will not get success, unless he works hard he will not get success, कुछ ऐसा। सबको क्लियर हुई ये बात? क्या बात है, क्या बात है, very good, very good everyone.